अगर घर में कोई सब्ज़ी ना हो और आप सोच सोच कर परेशान हो चुके हो कि क्या बनाएँ सब्ज़ी में तो आप इसे ट्राई कर सकते हो अनियन और Shimla mirch ki sabzi। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम अनियन और Shimla mirch को स्क्वायर शेप में कट कर देंगे। अब हम लेंगे एक पैन पैन में डालेंगे थोड़ा सा तेल और इसमें हम अनियन और Shimla mirch को थोड़ा सा ही फ्राई कर लेते हैं। जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाए ना, इसे हम एक प्लेट में निकाल कर रख लेते हैं। यहाँ पर हमारा प्याज और कैप्सिकम थोड़ा थोड़ा फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर रख लेते हैं। अब हम तेल में डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा को थोड़ा सा भून लेते हैं। जब ये अच्छे से क्रकल हो जाए ना, अब हम इसमें डालते हैं चॉप किया हुआ प्याज और इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून देते हैं। ये सब्ज़ी बनाने के लिए आपको ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं है। जो भी सामान लगेगा ना, वो घर पे आसान से अवेलेबल होगा। यहाँ पर हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं चॉप टमाटर और इसे भी हम भून लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून बेसन। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून बेसन। लो फ्लेम पे ही बेसन को हम अच्छे से भून लेते हैं, जिससे कि कोई लम्स ना रह जाए। बेसन हमारे करी को थोड़ा सा थिक बनाता है और इसका टेस्ट भी अच्छा रहता है। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून क्रश किया हुआ लहसुन। लहसुन का हम अच्छे से भूनेंगे जब तक इसका रॉ स्मेल अच्छे से चला ना जाए। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं क्यों ना ये जल सकता है। अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करेंगे सारे स्पाइसेस को ऐड करने के लिए। आप यकीन ही नहीं करोगे कि मैंने यहाँ पर कुछ ज़्यादा मसाला ऐड नहीं किए हैं, सिर्फ हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। और इसे हम लो फ्लेम पे ही अच्छे से भून लेते हैं। ज़रूरत के अनुसार हम इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद इसे हम थोड़ी देर और भुनेंगे, जिससे कि मसाला का रॉ स्मेल अच्छे से चला जाए। और ये बेसन की वजह से ही थोड़ा सा थिक है। और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर और एक इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों, यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, पहले गैस ऑफ कर लेंगे। उसके बाद ही अब हम इसमें डालने वाले हैं फेंटा हुआ दही। अब हम लेंगे दो टेबलस्पून दही। दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। अब हम इसे अच्छे से फेंट देते हैं। अब गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद ही दही इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद इसे हम अच्छे से पहले मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम अभी भी ऑफ है, नहीं तो दही फट सकता है। पहले हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद ही हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे। अब हम इसमें अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें ऐड कर देते हैं जो अनियन और Shimla mirch को हमने पहले से ही फ्राई करके रखे थे। इसे डालने के बाद इसे हम दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से भुनेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे, दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे अच्छे से भी भूनेंगे। Shimla mirch का खुद का एक अच्छा सा स्मेल होता है दोस्तों, वो करी में अच्छे से चला जाना चाहिए। ये करी बनाने के लिए आपको सिर्फ पंद्रह मिनट की ही ज़रूरत है। कोई ज़्यादा फैंसी चीज़ों की भी ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा रिच भी नहीं है, बहुत कम टाइम में बन भी जाता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ ग्लास पानी और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। जब इसमें थोड़ा सा उबाल आ जाए ना, अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे कवर करके छोड़ देंगे। इसे क्या होगा ना, मसाला का सारा स्मेल अच्छे से सब्जी में जाएगा, वो सब्जी को बनाएगा बहुत ही ज़्यादा शानदार। और उसके बाद अब हमारा करी बिल्कुल रेडी है दोस्तों। आप इसे पूरी और पराठे के साथ खाना देखना, इसका टेस्ट आपको बहुत अच्छा लगेगा। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे। 10 मिनट रेस्ट के बाद चलते हैं सर्व करने के लिए। आपको इसका टेस्ट कैसा लगा, सब्जी कैसा लगा, मुझे ज़रूर कमेंट करना। एक बार तो ट्राई बनता है दोस्तों, आज डिनर में इसे ज़रूर ट्राई करना। अगर अच्छे लगे तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thanks for watching.